क्वेश्चन फिफ्थ है, half of the perimeter of rectangular garden whose length is 4 more than its width is 36 meter. Find the dimension of the garden. तो हमसे क्या कह रहा है, डायमेंशन बताओ गार्डन के। गार्डन का जो शेप है वो कैसा है, रेक्टेंगुलर, यानी जो उसकी डायमेंशन होंगी वो क्या होंगी, लेंथ और विड्थ। तो लेंथ और विड्थ एज्यूम कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इक्वेशन फॉर्म करेंगे, फिर उसको क्या, क्या कर सकते हैं हम, ग्राफ के हेल्प से आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो पहला है let the length of length of the garden length of the garden, garden की फॉर्म क्या है, rectangular, is equal to x, x metre. ऐसे ही लेंथ हो गई और विड्थ भी मान लेते हैं, विड्थ मान लेते हैं y metre. Width of the garden is equal to y metre. ये मीटर है, इसको एम नहीं समझेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन में ये कहा गया है according to the question, question में ये कहा गया हाफ ऑफ द पेरीमीटर। किसका हाफ, पेरीमीटर का। पहले मुझे पेरीमीटर पता होना चाहिए, फिर उसका हाफ करूंगा। तो पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। पेरीमीटर कितना होता है, पेरीमीटर होता है two into length plus width, two into length plus width, ये होता है हमारा रेक्टेंगल का पेरीमीटर। तो हमसे क्या कहा है, पेरीमीटर का क्या, हाफ। तो हाफ ऑफ द पेरीमीटर क्या हो जाएगा, half of perimeter is equal to हो जाएगा, इस पूरी सिचुएशन को मैं क्या करूंगा, यहां भी हाफ टू से डिवाइड करूंगा, यहां भी टू से डिवाइड करूंगा, यहां जो टू होगा उसको मैं कह दूंगा हाफ ऑफ पेरीमीटर। यहां जब टू आएगा तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ बचेगा लेंथ प्लस विड्थ। अब सिचुएशन, सिचुएशन के हिसाब से हम यहाँ पे वैल्यू फाइंड कर लेंगे।
मैंने क्या मान रखा है, लेंथ को, लेंथ की वैल्यू मान रखी है x और विड्थ की वैल्यू मान रखी है y। तो हाफ ऑफ द पेरीमीटर कितना दिया हुआ है, हाफ ऑफ द पेरीमीटर हमको दिया हुआ है 36। यहाँ पे क्या कहा गया है, half of the perimeter of rectangular garden is 36। बीच वाले पॉइंट को लेके कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। देखिए क्या, क्या कहा, half of the perimeter of rectangular garden, rectangular garden के पेरीमीटर का हाफ, कौन सा गार्डन, गार्डन के बारे में कुछ कहा गया है, गार्डन के बारे में कहा गया हुज लेंथ इज, जिसकी लेंथ क्या है 4 metre more than its width. एक ऐसा रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ उसकी विड्थ से 4 मीटर ज्यादा है, उसका half of the perimeter is 36, उसका हाफ ऑफ द पेरीमीटर कितना है 36। यानी यहाँ पे जो हाफ ऑफ द पेरीमीटर है उसकी वैल्यू है 36, लेंथ है मेरी एक्स और विड्थ है मेरी वाई। यानी मैं एक इक्वेशन फॉर्म कर सकता हूं, हाफ ऑफ द पेरीमीटर 36 मीटर और लेंथ है मेरी एक्स, विड्थ है मेरी वाई। तो इसको अगर मैं सलीके से लिखूं तो ये बन जाएगा x plus y is equal to 36, जो होगी मेरी इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है, इस लाइन के अकॉर्डिंग पहली इक्वेशन ये फॉर्म हुई। साथ ही साथ उसने लेंथ और विड्थ के बीच में एक रिलेशन दे रखा है, उससे मेरी दूस-, दूसरी इक्वेशन फॉर्म होगी। ऑल्सो क्या कहा है उसने, उसने ये कहा the length of whose length 4 metre than its width. तो लेंथ सीधी बात है बड़ी होती है, किससे बड़ी होगी, विड्थ से। तो लेंथ मेरी दे रखी है एक्स, विड्थ दे रखी है मेरी वाई। लेंथ ज्यादा है कितनी, 4 मीटर। अब मुझे समझ में आना चाहिए 4 में कहाँ ऐड करूं, लेंथ ऑलरेडी बड़ी है, विड्थ छोटी है, तो विड्थ को कुछ देना होगा तब जाके ना वो लेंथ के इक्वल आएगी। तो मैं विड्थ में क्या ऐड कर दूंगा, प्लस 4। तो ये मेरी इक्वेशन फॉर्म हो गई सेकेंड। आप चाहें तो इसको x minus y equal to 4 भी रख सकते हैं। चलिए इसको ऐसा कर लेते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में, x माइनस वाई इधर आ जाएगा, वाई इधर आके माइनस बन जाएगा और उधर से बचेगा 4। अब मैं इसको इक्वेशन सेकंड का नाम दे देता हूं। अब क्योंकि मैं इसका सॉल्यूशन ग्राफ की मदद से ढूँढने वाला हूं, तो ग्राफ मैं इसको ड्रॉ करने के लिए मुझे एक लाइन के लिए 2 पॉइंट की जरूरत पड़ेगी और ऐसे ही सेकंड इक्वेशन के लिए भी 2 पॉइंट की जरूरत पड़ेगी। तो टेबुलर फॉर्म में मैं एक्स और वाई पहले इक्वेशन और दूसरे इक्वेशन के लिए फाइंड कर लेता हूं। तो पहले इक्वेशन के लिए x and one y find कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स। तो पहली सिचुएशन में x plus y equal to जो 36 है उसमें वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, अगर x plus y equal to 36 है तो y equal to कितना होगा, y इधर पे रहेगा, x यहाँ जो प्लस का है उधर जाके माइनस हो जाएगा, यानी 36 माइनस x। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ y equal to 36 minus x। ऐसे दूसरी सिचुएशन में X तो ठीक ही है, y equal to लिखना चाहूँ तो y equal to कितना आएगा, क्योंकि मुझे y की वैल्यू फाइंड करने के लिए y equal to चाहिए, तो ये रहा y, तो y यहीं पे रहने दीजिए, इस पार्ट को मत देखिए, इस पार्ट को देखिए, तो y यहीं पे है, ये फोर प्लस का है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, फोर माइनस का, किससे माइनस होगा, x minus four, तो यहाँ से आ जाएगा y equal to, y equal to ये चले गया इधर x minus four. तो पहले इक्वेशन के लिए सपोज मैं x कुछ वैल्यू मान लेता हूँ, आपके ऊपर डिपेंड है, कुछ भी कर सकते हैं आप। तो क्योंकि नंबर अगर आप बहुत ज़्यादा छोटा रखें, सपोज आप जीरो रखते हैं, सपोज आपने जीरो रखा तो क्या होगा, थर्टी सिक्स माइनस जीरो यानी y की वैल्यू आई थर्टी सिक्स। तो आपका जो ग्राफ होगा ना वो बहुत बड़ा बनेगा, क्योंकि आपको थर्टी सिक्स पॉइंट दिखाने पड़ेंगे। तो मुझे यहाँ पे वैल्यू कुछ ऐसी रखनी है ताकि ये नंबर छोटे से छोटा बने। तो सपोज मैं क्या रख लेता हूँ, ट्वेंटी रख लेता हूँ। अगर मैं x की वैल्यू ट्वेंटी रखूँ तो थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी माइनस करेंगे, रिजल्ट बनेगा मेरा सिक्सटीन। ऐसे ही दूसरा पॉइंट कुछ और ले लेते हैं, ट्वेंटी फोर ले लेते हैं, तो ट्वेंटी फोर थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे, x की वैल्यू मैंने कितनी रखी, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर मैंने मानी है, आप कुछ और भी मान सकते हैं। ट्वेंटी फोर अगर मैं लूंगा तो y equal to thirty six minus x की जगह पे ट्वेंटी फोर, तो रिजल्ट बनेगा मेरा ट्वेल्व। ऐसे दूसरी इक्वेशन के लिए x एज्यूम कर लेते हैं कुछ भी, माइनस फोर होने वाला है, तो रिजल्ट मान लेते हैं यहाँ पे टेन, तो टेन माइनस फोर y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू मैंने टेन मानी तो टेन माइनस फोर यानी सिक्स। ऐसे ही x की वैल्यू सिक्सटीन रख लेते हैं, तो रिजल्ट हमारा बनेगा सिक्सटीन में से फोर माइनस करेंगे, रिजल्ट बनेगा ट्वेल्व। तो पहली इक्वेशन के लिए जो पहला पॉइंट होगा ए, उसके कोऑर्डिनेट हो गए मेरे ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन, ऐसे ही दूसरा पॉइंट ट्वेंटी फोर कॉमा ट्वेल्व, ऐसे ही तीसरा पॉइंट दूसरी इक्वेशन के लिए कोऑर्डिनेट बन गए मेरे टेन कॉमा सिक्स, ऐसे सेकेंड पॉइंट सिक्सटीन कॉमा ट्वेल्व। अब मैं इन कोऑर्डिनेट पॉइंट की मदद से एक ग्राफ फॉर्म करूंगा और ग्राफ को देख के सॉल्यूशन फाइंड करूंगा। तो हम क्या कर लेंगे, एक्स एक्सिस ड्रॉ कर लेंगे और वर्टिकली वाई एक्सिस ड्रॉ कर लेंगे। पहली इक्वेशन थी हमारी x plus y equal to thirty six, coordinate आए थे twenty four, sorry twenty and sixteen, twenty four and twelve. तो पहला पॉइंट x की वैल्यू है ट्वेंटी, तो यहाँ पे मैंने क्योंकि बहुत बड़े नंबर है इसलिए टू टू के गैप में लिख रखा है, two four six eight ten twelve, ऐसे ही ऐसे यहाँ पे भी टू टू के गैप में। तो आपको क्या रिप्रेजेंट करना है, ट्वेंटी। आपने x की वैल्यू ट्वेंटी ढूंढी, ये रही, ट्वेंटी पे एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लो आप, वाई एक्सिस के अलोंग पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे। ऐसे y की वैल्यू सिक्सटीन, सिक्सटीन पे भी वाई एक्सिस पे सिक्सटीन पे पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे, जो एक दूसरे को मीट करेंगे ए पॉइंट पे, उसका नाम हो जाएगा ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन। ऐसे सेकंड पॉइंट है हमारा ट्वेंटी फोर कॉमा ट्वेल्व, तो एक्स एक्सिस पे ट्वेंटी फोर पे गए, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की, वाई एक्सिस पे ट्वेल्व पे गए, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की, और दोनों मीट करेंगी, वो कॉमा पॉइंट कहलाएगा बी ट्वेंटी फोर कॉमा ट्वेल्व। ऐसे ही for equation x minus y equal to four के लिए जो सी पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट है टेन कॉमा सिक्स, तो x की वैल्यू 10, 10 पे फिर से अगेन y axis की पैरेलल लाइन एक ड्रॉ की, ऐसे ही 6 y की वैल्यू 6 पे x axis के अलोंग एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की, दोनों को मीट किया, 10 कॉमा सिक्स पे दोनों मिल गए। ऐसे ही अगला पॉइंट है 16 कॉमा 12, आपको x की वैल्यू ढूंढनी है 16, ऐसे ही y की वैल्यू 12, दोनों मीट करेंगे पॉइंट D पे। अब हम दोनों लाइंस को मिला देते हैं तो उसकी मदद से हमको सॉल्यूशन मिलेगा। A और B point को मिलाने पे ये A है और ये B है। ऐसे ही दूसरी इक्वेशन की लाइन भी मिला देते हैं, ये D और ये C। तो मुझे क्या दिख रहा है, ये जो सेकेंड इक्वेशन वाली लाइन है ये कहां से पास होके गई, पॉइंट A से। इसका मतलब पॉइंट A इस इक्वेशन, इस सेकेंड लाइन वाली इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, यानी ये दोनों एक दूसरे को कट कर रही है पॉइंट ए पे। तो सॉल्यूशन क्या है हमारा, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट। पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट क्या थे, 20 एंड 16, यानी मेरी x की वैल्यू कितनी हो गई 20 एंड y की वैल्यू होगी मेरी 16। और यहाँ पे लिख लेते हैं हम equation x minus y equal to थी ये 4, और ये दूसरी इक्वेशन थी हमारी x plus y equal to 36। तो हम देख, देख सकते हैं जो हमारा सॉल्यूशन आया x equal to 20 और y equal to 16। x क्या थी हमारी, लेंथ थी, और y थी हमारी विड्थ। तो x जो लेंथ है वो 20 मीटर है और जो विड्थ है वो 16 मीटर है। उम्मीद करता हूं आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.